बिटुला यूटिलिस भोजपत्र जो ट्री लाइन डिमार्केट कर रहा है। आप देख रहे हैं कि फर के पेड़ भी नीचे हैं और सबसे ऊपर जो पेड़ है वो भोजपत्र है, जिसकी शाल कागज़ के रूप में इस्तेमाल हुई, खासकर पुराने ग्रंथ, आयुर्वेदिक ग्रंथ लिखने के लिए कागज़ पहला, और सिक्सटीन सेंचुरी अकबर ने पहली बार कागज़ इंट्रोड्यूस किया सिंथेटिक वाला। तो उससे पहले इसी पेड़ से जो है इसका जो कागज़ बनता था। और आज भी इसके जो लेयर्स में जो बार्क उतरती है उसको ताबीज उसी पे लिखा जाता है। यज्ञ हवन में इसकी जो है बार्क यूज़ होती है। तो ये आप देख रहे हैं एक तरफ बर्फ़ है और बर्फ़ के बीच में ये अभी इसके पत्ते नहीं आए हैं, आने वाले हैं। तो ये बिटुला यूटिलिस रिलीजियस ट्री और इसके नाम से Burzahoma Neolithic site, megalithic site, Dachigam national park के बगल में जो है ये वो वाला पेड़ है। तो आप देख रहे हैं इसके एसोसिएट में पास में ही है रोडोडेंड्रॉन कंपेन्युलेटम, वो भी खिल चुका है। तो यहाँ भोजपत्र है, वहीं पे बेल रोडोडेंड्रॉन है और इसके पत्ते जो हैं ओवल एलिप्टिक होते हैं, ऊपर से शाइनिंग ग्रीन और नीचे से वूली हेयर्ड होते हैं, सिनामन कलर्ड वूल होती है नीचे, जो खमीरे की तरह लगती है, इसलिए इसका एक और नाम खमीर पत्ता भी है, लेकिन डोगरी में सरंगड़ ही इसको कहा जाता है और हिमाचल और उधर उत्तराखंड में इसको सेमरू या चिमुल भी कहा जाता है। जो इसमें सायानाइड कंपाउंड्स होते हैं तो ये खाया नहीं जाता, लेकिन जो ब्लड रेड रोडोडेंड्रॉन है, रोडोडेंड्रॉन आर्बोरियम, जो हम देरा की गली में देखते हैं, बिलावर में देखते हैं, कलौंता में देखते हैं, डुडू बसंतगढ़ में देखते हैं, उसकी तो चाय बनती है, शरबत बनती है। और हाल ही में बताया गया कि उसके जो फाइटोकेमिकल्स वो इवन कोरोना की रेप्लिकेशन को रोकने में भी सहायक हैं। लेकिन ये वाला जो है यंगा जिसको बोला जाता है, या तालीस पत्थरी भी बोला जाता है, या सिमुल या नील नील चिमुल, जो ब्लू वाइट रोडोडेंड्रॉन है, जो हिमाचल प्रदेश का अब स्टेट फ्लावर है, ये जो है सिंथन टॉप के अगल बगल दोनों तरफ ये हम देख रहे हैं इसकी बुशेस जो अब फूल चुकी हैं। ये मिल गया rhododendron campanulatum, bell rhododendron, state flower of Himachal Pradesh, Dogri में सरंगड़, हिंदी में नील चिमुल या सेमरू।
के साथ ही खड़े हैं भोजपत्र के दरख्त। और ये श्रबरी जो है, जितनी भी श्रबरी देख रहे हैं, ये सारी रोडोडेंड्रॉन कंपैन्यूलेटम खूबसूरत अंदाज से खिली हुई। पॉइजनस होने के चक्कर में ये ब्राउज नहीं करती हैं बकरियां या भेड़ें। इसके पत्ते मवेशी अगर खाए तो शेफर्ड्स मानते हैं और सही भी उनका मानना है कि डेथ हो सकती है। तो इसको कभी हम इस्तेमाल नहीं कर सकते उस काम के लिए। लेकिन है बड़ा ब्यूटीफुल श्रबरी और एरिकेसी फैमिली, जिससे रोडोडेंड्रॉन आर्बोरियम हिंदुस्तान में एक हंड्रेड के करीब स्पीशीज़ है, सबसे ज़्यादा है अरुणाचल प्रदेश में सत्तर के करीब और सिक्किम में थर्टी फाइव करीब। और सिक्किम ऐसी स्टेट है जहाँ पे रोडोडेंड्रॉन फेस्टिवल होता है, रोडोडेंड्रॉन कॉन्फ्रेंस अटेंड करने का मौका मुझे भी मिला था 2010 में। और रोडोडेंड्रॉन के वहाँ पे वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं जिसमें कई किस्म के रोडोडेंड्रॉन्स और इको टूरिज्म है, इनका काफ़ी पोटेंशियल माना जाता है। लोग खास करके इसके फूलों को देखने आते हैं। हमें भी जम्मू कश्मीर में जैसे सिंथन टॉप में इस तरह के रोडोडेंड्रॉन के सीज़न में जब इसकी फ्लावरिंग होती है, मुझे लगता है हमको प्रमोट करनी चाहिए इको टूरिज्म। यहाँ की जो बायोडाइवर्सिटी मैनेजमेंट कमेटीज़ हैं उनको ये ट्रैक जो है ऑर्गेनाइज करने चाहिए ऐसे मौसम में, अप्रैल मई में, खास करके first second week of May में ये फ्लावरिंग बुश इतनी खूबसूरत सजी होती है कि इसकी खूबसूरती देखते ही रह जाते हैं। रोडोडेंड्रॉन आर्बोरियम तो ट्री है और वो स्टेट ट्री है उत्तराखंड का। पहले वो हिमाचल प्रदेश का था, लेकिन जब से उत्तराखंड हुआ तो रोडोडेंड्रॉन आर्बोरियम उन्होंने स्टेट ट्री डिक्लेयर कर दिया उत्तराखंड में। तो तब से हिमाचल प्रदेश ने ये रोडोडेंड्रॉन कंपैन्यूलेटम, बेल रोडोडेंड्रॉन, इसको डिक्लेयर किया हुआ है स्टेट फ्लावर। तो ये हिमाचल में भी मिलता है, उत्तराखंड में भी मिलता है और जम्मू कश्मीर में भी मिलता है। तभी तो इसका डोगरी नाम भी है। कश्मीर में तो इसको यंगा कहा जाता है, लेकिन डोगरी में इसको हम कहते हैं सरंगड़। तो इसके खूबसूरत फूल घंटियों की तरह और एक घंटी में गुच्छे में फूल खिले हुए और पत्ते एवरग्रीन हैं। तो ये बुश जो श्रब है, लार्ज श्रब हम इसको कह सकते हैं, नीचे से झुकी हुई इसकी शाखाएं हैं क्योंकि यहाँ बर्फ़ बहुत पड़ती है और बर्फ़ के दबाव के कारण ये झुकी हुई शाखाएं इसकी होती हैं, एक स्ट्रगल होती है। तो ये आप रोडोडेंड्रॉन कंपैन्यूलेटम की खूबसूरत श्रबरी और फ्लावरिंग देख रहे हैं और बगल में ही है यहाँ पे भोजपत्र के दरख्त, बूढ़े बूढ़े भोजपत्र के दरख्त आपको सिंथन टॉप से उतरते हुए डक्सम की ओर जब आप चलते हैं तो रास्ते में ये दिखाई देते हैं। बहुत ही बढ़िया बिटुला फॉरेस्ट और एक आधी कहीं ब्लू पाइन भी है, लेकिन फर का जंगल है ये। और ट्री लाइन में आपको सिर्फ मिलेगा ये भोजपत्र ट्री, जो ट्री लाइन को डिमार्केट करता है, और इसके नीचे जो है रोडोडेंड्रॉन कंपैन्युलेटम, और बर्फ में ही खिल चुका है ये रोडोडेंड्रॉन कंपैन्युलेटम। तो आप देख रहे हैं ये बिटुला यूटिलिस के ट्रीज, नए नए लीव्स आने वाले हैं, लेकिन ये हसीन जो श्रब है ये है रोडोडेंड्रॉन कंपैन्युलेटम। तो आज हमारी इस Betula Rhodo Rhododendron Tree Talk Synthan के इस दरे में हो रही है और हम जा रहे हैं मरगन टॉप की तरफ और मरगन टॉप के आगे मड़वा के जंगल को देखने। और ऐसे जंगल को देखने का मतलब है यहाँ के अल्पाइन फ्लोरिस्टिक्स और अल्पाइन बायोडाइवर्सिटी को स्टडी करना, क्या स्ट्रेस हैं और किस तरह की बायोडाइवर्सिटी जहाँ होती है। ये पेड़ जो है सूख चुका है, कुछ पेड़ जो हैं अभी लीफलेस हैं ये बिटुला के, कहीं कहीं पे शगुफे जो हैं फूट चुके हैं।